जिनको प्रमेह की सिकायत है जिनको बार बार धातु रोग की सिकायत का सामना करना पड़ता है और आपका शरीर जिर्ण शिर्ण और कमजोर हो चुका है उनके लिए भी गुठली रामबान्ड है एक दिव्योशरी है तो उसके लिए भी आवले का पाउडर और जामुन की गु करके जिटना दोनों का पाउडर हो उतनी मात्रा में मिश्री को पाउडर करके आप एक सिसी में भरकरके लें और फिर आप सेबन करे एक मत्सवभा एक चमत्सचाम को फिर आप दceksएंगे कितनी किंग आ को प्रमेह की शिकायत है ढटर रोग की तो वो शिकायद दूर हो जाएगी और यही प्रयोग हमारी माताएं महने एदि करती हैं आवले का पाउडर चमन की गुठली का पाउडर और उतनी ही मातरा में उसके अंदर मिष्ट्रिय मिला करके और जो मध्मेह के रोगी हैं वो लोग मिंष्ट्री ना मिलाएं सुभः साम आप ले लेते हैं तो यह आपके लिए कारगर होगा आपके प्रमेह के लिए प्रदर के लिए माताओं वहनों की लिकोरिया के लिए यह बहुत ही एक सरल उम्दा और एक दिव्य प्रयोग है